कुछ लोग इसमें आग लगने की कोशिश कर रहे हैं ये कोई हिंदू मुसलिम या कोई ऐसी सांप्रदाइक तह इसमें नहीं है ये हमला जो हुआ है सांप्रदाइक तह इसमें है नहीं ये दुरुभाग्य की बात है गलत पहिमी के सिकार हुए है जो बहुत ही निंदनी अब पुलिस क्या कर रही है सरकार क्या कर रही है किया ना कर रहे हैं हमने किया किसी को नहीं बक्षा और किसी को भी हम छोड़ेंगे नहीं वह इसमें मैं सिर्फ कहना चाहता हूं कि जो भी लोग इसमें आग लगाने की कोशिश कर रहे आग ना लगाए ये कोई मजब की बात नहीं हैं सिर्फ गलत पहिमी जो हुई इस कारण इनके हत्या होगी लेकिन इसके बावजुद हम किसी को भी छोड़ने वाले नहीं एक तो मैने जैसे पहले कहां कि यह जो इलाका है आने जाने के लिए बहुत ही उनको रोका गया दादरा नगर हविली जो सिल्वा सवगर केंद्रशासित प्रदेशे उनको रोका गया वहां से उनको लोटाया गया अब यह कोई चर्चा की बात नहीं हो सकती है अगर मगर में कोई मतलब नहीं है अगर वहाँ पर उनको रोका जाता और दूसरी दिन सुबह मार्श सरकर के साथ कोई सला मश्वरा करके इनके बारे में नेड़े हो सकता था लेकिन हुआ नहीं दुर्भागी की पात है लेकिन मैं आपको वचन देता हूँ इसमें कोई भी साम्प्रदाएग बाप है ने तो से भी जारा लोगों को हमने गिरफतार किया है जिनको 30 अपरिल तक पोलिस कश्टेडी मिली है पोलिस की हिरासत में है इसमें पाँच जो इनके मुख्या थे वो भी आज कस्टेडी में है और सो तेर सो जितने भी हो जोबी लोग इसमें शामिल होने की संभावन आए उनकी तलास जारी है और फिर से मैं एक बार कहता हूँ कि जो भी लोग इसमें गलत फहिमी फाहिलानी की कोशिश करेंगे कुरुपा करकर ऐसा मत करें मेरी बात अमिद शाहज इसे भी हुई है सुबह उनका फोन था कल योगी जी का भी फोन था और उनको भी मैंने सारी बात समझाई है आमिद भाई ने भी उनको भी पता है कि यहां कोई आगल बगल में ऐसी कोई दूसरे सांप्रदाया मजब के लोग रहते नहीं है तो इसमें सांप्रदायक्ता की बात है ही नहीं